हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से मेरे चैनल पे। आपके सामने आज है इंडिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाला कॉम्पैक्ट एसयूवी कार क्रेटा, जो कि सबसे अफोर्डेबल प्राइस वाला वेरिएंट में लेकर आया हूँ, एस वेरिएंट। इसमें आपको काफ़ी काफ़ी सारा फीचर्स के साथ एंड काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वाला कार देखने को मिलेंगे। सो वीडियो पे बने रहे। यह है इसकी चाबी, कीलेस एंट्री है, दो आपको कीलेस एंट्री वाला चाबी देखने को मिलेंगे। ये, ये देखिए, पीछे की तरफ हुंडई के लोगो देखने को मिलेंगे क्रोम फिनिश के साथ। काफ़ी प्रीमियम लुक है की के। तो फ्रेंड्स, सीसी की अगर मैं बात करूँ तो 1497 सीसी देखने को मिलते हैं एंड आरपीएम जनरेट करते हैं 6300 आरपीएम और टॉर्क है 143.8 एनएम के जो टॉर्क देखने को मिलेंगे। और एक्स शोरूम प्राइस दिया हुआ है 12.84 थाउजेंड, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस है और काफ़ी वैल्यू फॉर मनी वाला कार है। वीडियो पे बने रहे। फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। फ्रंट का लुक देखिए, काफ़ी बोल्ड एंड प्रीमियम लग रहे हैं। एंड स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से हेडलाइट, जो कि ट्रायो ट्रायो बीम हेडलाइट आपको देखने को मिलेंगे, जो कि हेडलैम्प है, प्रोजेक्टर में आते हैं। काफ़ी ज़्यादा इसका विजिबिलिटी क्लियर है। एंड यहाँ पे फॉग लैम्प एंड इंडिकेटर के जो प्लेसिंग यहाँ पे दी गई है। ग्रिल आप देखिए काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम प्रीमियम लग रहे हैं क्रोम फिनिशिंग के साथ। एंड बीच पे हुंडई की जो बेजिंग है, काफ़ी बोल्ड सा लुक्स है सिल्वर कलर के साथ। सो, दोस्तों, फ्रंट का लुक में यहाँ पे टो करने के लिए आपको प्लेसिंग दी गई है। एंड यहाँ से अगर गाड़ी ख़राब हो जाता है तो आप वहाँ से टो कर सकते हैं। यहाँ पे आईएमटी की बेजिंग आपको देखने को मिलेंगे। आईएमटी मतलब इंटेलेक्चुअल मैनुअल ट्रांसमिशन कहते हैं। क्लच देखने को नहीं मिलते हैं। टायर है यहाँ पे देखिए, 16 इंच के जो टायर रिम आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन एलो व्हील्स आपको आफ्टर मार्केट करवाना होगा, एलो व्हील्स नहीं आते, आपको प्लास्टिक के कवर देखने को मिलेंगे। यहाँ पे एक क्लैडिंग दिया हुआ है ब्लैक कलर के साथ, जो कि पत्थर वगैरह लगने से आपको काफ़ी ज़्यादा बचाएंगे। ये है O R V M with turn indicator, जो कि सिल्वर कलर में ही दिया गया है। साइड के लुक यहाँ पे डोर हैंडल है, बॉडी कलर में ही आते हैं, पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर्स देखने को मिलेंगे। ऊपर की तरफ रूफ रेल्स जो है वो भी आपको सिल्वर कलर के अंदर ही देखने को मिलते हैं।
बैक साइड की तरफ अगर देखेंगे तो रियर की तरफ, रियर से कुछ ऐसा लगता है दिखने में दूर से, काफ़ी ज़्यादा अच्छा। शार्क फिन एंटीना आपको ज़रूर ऑफर किया गया है इस वाला वेरिएंट में भी, जो कि कार का लुक्स और भी ज़्यादा इन्हेंस करके देते हैं। एंड स्पॉइलर, काफ़ी बड़ा सा स्पॉइलर दिया गया है जो कार का लुक्स को प्रीमियम एंड स्पोर्टियर बना रहे हैं। वाइपर, डिफोगर जैसे फंक्शंस देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे रिफ्लेक्टर एक बैक साइड में, क्रेटा की बैजिंग, हुंडई की बैजिंग एंड यहाँ पे आपको parking camera for safety purpose and sensors, four sensors देखने को मिलेंगे। पीछे की तरफ आपको ब्लैक में फिनिश की गई है। यहाँ पे reflector and back reverse light वगैरह काफ़ी अच्छा फीचर्स सब मिलेंगे। सो, इंटीरियर देखेंगे, इंटीरियर में क्या क्या है। सबसे पहले तो डोर काफ़ी ज़्यादा मजबूत एंड भारी है एंड जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का जो यूज़ किया हुआ है किया हुआ है। एंड डोर का जो कलर है dual tone colour, white and black colour के साथ देखने को मिलेंगे। सो, यहाँ पे स्पीकर की प्लेसिंग एंड पावर विंडो की स्विचेस वगैरह सभी फंक्शंस आपको देखने को मिलते हैं। ये देखिए यहाँ से सेंट्रल लॉक, पावर विंडो की switches and O R V M functions तक आपको देखने को मिलेंगे। ये डोर हैंडल आपको सिल्वर कलर के साथ देखने को मिलते हैं, काफ़ी अच्छा जो कि क्वालिटी है यूज़ किया गया है। इंटीरियर देखिए काफ़ी फ्रेश लुक है डुअल टोन कलर के साथ एंड यहाँ पे मैनुअली आप हाइट एडजस्टेबल कर पाएंगे। सीट की क्वालिटी जो है बकेट टाइप सीट है, यहाँ से आप अप एंड डाउन कर पाएंगे अपने मुताबिक। सो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर्स है जो कि इस रेंज के में भी मिल जाते हैं। यहाँ से आप फ्यूल लीड खोल पाएंगे एंड यहाँ से बोनेट की जो ओपनिंग कर सकते हैं। पुश बटन एंड स्टार्ट जैसे सेल्फ फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे। Headlight levelling and infotainment system जो कि 8.5 इंच के आपको देखने को मिलेंगे। साथ में आपको मैनुअली बटन भी देखने को मिलते हैं एंड ऑटोमेटिक जो ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी के फंक्शंस जैसे। सबसे पहले मैं डिजिटल क्लस्टर दिखा दूंगा। काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा दिया गया है लेकिन काफ़ी क्लासी लुक्स है। बहुत लोगों को पसंद आता है एंड बहुत लोगों को पसंद नहीं भी आ सकता है, लेकिन ज़्यादा फैंसी लुक्स नहीं दिया गया है। लेकिन काफ़ी सारा आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेंगे, like tyre pressure and mileage वगैरह सभी चीज़ आप यहाँ डिस्प्ले कर पाएंगे। काफ़ी चीज़ दिया गया है, लाइक क्रूज़ कंट्रोल वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे।
सो, ये है स्टीयरिंग व्हील। स्टीयरिंग व्हील में आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम कंट्रोल जो कि ऑडियो माउंटेड बटन देखने को मिलते हैं एंड जो टच स्क्रीन है, टच रिस्पॉन्स देखिए काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है। यहाँ पे Android Auto and Apple CarPlay जैसे एंड ब्लूटूथ सभी तरह के जो फीचर्स है जो आपको देखने को मिलेंगे। स्टीयरिंग माउंटेड बटन वगैरह सभी चीज़ है, कॉल कट रिसीव वगैरह एंड क्रूज कंट्रोल के जो बटन है। यहाँ से आप लाइट अपना लाइट एडजस्ट कर पाएंगे कार का एंड यहाँ से वाइपर की सेटिंग। नीचे की तरफ यहाँ देखेंगे तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, कुछ स्टोरेज दिया गया है एंड ट्वेल्व वोल्ट के जो आउटपुट चार्जिंग सॉकेट, यह है स्टोरेज। एंड यहाँ पे यूएसबी की दो, ये देखिए यूएसबी की दो, एक चार्जिंग पॉइंट है, एक आप अपने पेन ड्राइव यूज़ कर पाएंगे सॉन्ग्स वगैरह प्ले करने के लिए। सो, यहाँ भी आपको हैंड ब्रेक मैनुअल में देखने को मिलेंगे। मैनुअली जो है हेड यहाँ पे जो कि cup holders and arm rest, जो कि मैंने सोचा नहीं था इतना ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे इस वाला वेरिएंट में भी, जो कि एस मॉडल बेस मॉडल से थोड़ा सा एक स्टेप ऊपर वाला मॉडल है। ई के बाद जो आते हैं एस, ऊपर आपको रीडिंग लैम्प्स देखने को मिलेंगे एंड सनग्लास होल्डर्स यहाँ से, क्योंकि सनग्लास जो कि है बाहर रखेंगे तो स्क्रैचेस हो जाते हैं, इसलिए काफ़ी अच्छा है। यह वेंटिलेटेड मिरर यहाँ पे सन से बचने के लिए एंड यहाँ पे भी आपको मिरर नहीं दिया गया है, लेकिन क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है भाई। सो टॉप की क्वालिटी है। ऊपर डैशबोर्ड की जो फिनिशिंग देखिए, यहाँ से जो व्यू है काफ़ी अच्छा है, जो लेडीज़ लोगों के लिए भी काफ़ी अच्छा है। बोनेट आप प्रॉपरली विजिबल कर पाएंगे एंड डैशबोर्ड की क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। Two air bags for safety features, यहाँ से देखेंगे glove box, ABS, EBD जैसे सेफ्टी फीचर्स दिया गया है एंड हिल स्टार्ट असिस्ट और व्हीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट जैसा फंक्शंस आपको पूरा देखने को मिलेंगे। क्रूज कंट्रोल यहाँ पे प्लेसिंग की गई है। नीचे की तरफ एक लीवर है, आपको टिल्ट स्टीयरिंग की फंक्शंस तो देखने को मिलेंगे, टेलीस्कोपिक नहीं आते हैं। आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से अप एंड डाउन कर पाएंगे। जो स्टीयरिंग की कलर है इसमें भी सिल्वर की टचेस यूज़ किया गया है, पर आपको लेदर रैप देखने को नहीं मिलते हैं।
सो, काफ़ी इंटीरियर भी प्रीमियम एंड फीचर्स के मामले में Hyundai कभी पीछे नहीं रहते हैं। फीचर्स, सेफ्टी सभी चीज़ आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। और Hyundai देते हैं three years and unlimited kilometre अपने कारों पे, जो कि काफ़ी अच्छा वारंटी है। चलिए रियर की तरफ देखते हैं, रियर में क्या क्या हमें देखने को मिलेंगे। वैसे डोर खोलते ही नॉर्मल सा डोर से मिलेंगे, लेकिन आपको यहाँ पे है सबसे पहले सन कर्टेन देखने को मिलेंगे। ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ है, आपको धूप से बचाएंगे। एंड यह ये जो बॉडी कलर है, जो डोर के कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे देखने में। स्पेस देखिए, काफ़ी अच्छा स्पेस है, लेकिन आपको हेडरेस्ट नॉन एडजस्टेबल देखने को मिलेंगे। फिर भी काफ़ी अच्छा कुशनिंग यूज़ किया गया है, बैठ के देखेंगे। सो व्हील बेस है 2610 mm के जो व्हील बेस है, काफ़ी बड़ा मैसिव सा व्हील बेस है। आपको बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल होगा बैक साइड में। अगर आपका हाइट छः सिक्स से ज़्यादा भी है फिर भी आप आराम से बैठ पाएंगे। पीछे की तरफ भी एक रीडिंग लैंप्स देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे रियर एसी बैंड्स एंड कुछ स्टोरेज विद चार्जिंग पॉइंट दिया गया है फॉर आपके पैसेंजर के कन्वीनियंट के लिए, आराम के लिए। एंड आजकल तो ये सब मिल ही जाते हैं। एंड रियर से फ्रंट का लुक्स काफ़ी अच्छा लग रहा था दिखने में। रियर की तरफ देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग बूट खोल के देखते हैं। बूट में आपको काफ़ी बड़ा सा बूट स्पेस देखने को मिलेंगे 433 लीटर का, जो कि काफ़ी मैसिव सा बूट स्पेस है। एंड यहाँ पे बूट लैम्प्स आपको अवेलेबल देखने को मिलते हैं, जो कि आपका लगेज वगैरह काफ़ी सारा यहाँ पे आ जाएंगे। स्पेयर व्हील नीचे की तरफ विथ टूल्स किट के साथ। सो, आपको कैसे लगा कमेंट में बताइए, इस वाला मॉडल को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए एंड वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं, मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। एंड कार का लुक्स कुछ ऐसा था, था दिखने में। सो आफ्टर मार्केट आप कुछ कुछ चीज़ करवा सकते हैं लाइक एलो व्हील्स वगैरह, लेकिन लाइट के जो फंक्शन लाइट के चीज़ है उसे छेड़खानी मत कीजिएगा क्योंकि आपके वारंटी ख़त्म हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स यही तक था मेरा आज का वीडियो। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड बताइए मुझे कौन सा वेरिएंट एंड कौन सा कार का आपको वीडियो चाहिए, मैं ज़रूर लेके आऊँगा आप लोग तक। सो, मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you, bye, स्वस्थ रहिए।